JSSC note diary channel के सभी दोस्तों को जोहार। जैसा कि आप लोग थंबनेल देख के जान ही गए होंगे कि हम झारखंड में निवास करने वाले जनजातियों के बारे में आज जानने वाले हैं, इसलिए आज का वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाला है दोस्तों, क्योंकि झारखंड के जेएसएससी के जे जेएसएससी जितने भी एग्ज़ाम लेता है उसमें से जनजातियों से ज़रूर प्रश्न रहते हैं, इसलिए इसलिए वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा, वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा, क्योंकि हम इसमें कोशिश करेंगे कि सभी बत्तीस जनजातियों के बारे में आपको पूरी जानकारी डिटेल में दें। तो थोड़ी सी जानकारी जनजातियों के बारे में हम पहले जान लेते हैं, उसके बाद video shoot video video set शुरू करेंगे। तो दोस्तों, झारखंड में कुल बत्तीस जनजातियां पाई जाती हैं, जिसे एक सेट में प्रस्तुत करना संभव नहीं है, इसलिए हम इसे तीन पार्ट में भाग कर तीन पार्ट में बांट कर प्रस्तुत करेंगे, जो कि आज का सेट नंबर अट्ठाईस पहला पार्ट होगा, दूसरा पार्ट होगा सेट नंबर उनतीस और जो तीसरा पार्ट होगा वो होगा सेट नंबर तीस। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। और सेट शुरू करने से पहले थोड़ी सी जानकारी जनजातियों के बारे में हम जान लेते हैं। झारखंड की जो कुल आबादी है, कुल जनजातियों की संख्या है वो टोटल बत्तीस है, जिसमें से चौबीस जनजातियां प्रमुख श्रेणी में आती हैं और जो शेष आठ जनजातियां हैं उसको आदिम जनजाति की श्रेणी में रखा गया है। और दो हज़ार ग्यारह के जनगणना के अनुसार झारखंड में जनजातियों की जो कुल जनसंख्या है वो छियासी लाख पैंतालीस हज़ार बयालीस है, जो झारखंड की कुल जनसंख्या का लगभग छब्बीस पॉइंट टू प्रतिशत है। तो चलिए आज का वीडियो शूट वीडियो सेट शुरू करते हैं, सेट नंबर अट्ठाईस। ये रहा आज का पहला क्वेश्चन। झारखंड में निवास करने वाली जनजातियों में संथाल जनजातियों की जनसंख्या सबसे अधिक है, इनकी जनसंख्या कितनी है? ऑप्शन ए इक्कीस लाख, ऑप्शन बी बाईस लाख या ऑप्शन सी तेईस लाख या ऑप्शन डी चौबीस लाख। तो दोस्तों इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। झारखंड में निवास करने वाले संथाल जनजातियों की जो कुल जनसंख्या है वो तेईस लाख है, जो कि जनजातियों में सबसे अधिक है। और अक्सर झारखंड की तीन प्रमुख तीन जनजातियां संथाल, उरांव और मुंडा, इससे जेएसएससी के हर एक एग्ज़ाम में एक न एक या दो क्वेश्चन जरूर रहता है, इसलिए इन तीन जातियों के बारे में हम थोड़ी डिटेल से जानकारी जानते हैं। तो चलिए सबसे पहले संथाल जनजातियों के बारे में जानते हैं।
झार झारखंड की झारखंड की जनजातियों की कुल जनसंख्या में संथालों का प्रतिशत है वो 35 प्रतिशत है और यह भारत की तीसरी सर्वाधिक जनसंख्या वाली जनजाति है। इसका सर्वाधिक संकेंद्रण जो है दोस्तों वो झारखंड के उत्तरी पूर्वी क्षेत्र में है, जिसके कारण ही इस क्षेत्र को संथाल परगना कहा जाता है। और ये प्रजातीय दृष्टि से इन्हें प्रोटो ऑस्ट्रेलाइड श्रेणी में रखा जाता है और जो इनकी अपनी भाषा है वो संथाली है और अपनी जो लिपि है जो ओलचिकी है, जिसके आविष्कारक रघुनाथ मुर्मू हैं। और ये बा ये इन इस जनजाति में बारह गोत्र गोत्रों में विभाजित किया गया है इस जनजाति को, और संथालों को चार हडों मतलब वर्णों में भी विभाजित किया गया है। और इस जनजाति में सगोत्री विवाह निषेध है, जैसा कि झारखंड के लगभग सभी जनजातियों में सहगोत्री विवाह निषेध माना जाता है। और इनकी सर्वाधिक प्रचलित विवाह क्रिंग बापला कहलाता है। तथा संथाल समाज में सर्वाधिक कठोर सजा को बिठलाहा कहा जाता है, जिसे बिठलाहा एक प्रकार का सामाजिक बहिष्कार होता है। और इनके जो युवा गृह को घोटुल, विवाह विवाह को बापला और वधु मूल्य को पोन कहा जाता है और गांव को आतो कहा जाता है तथा ग्राम को प्रधान तथा ग्राम प्रधान को मांझी कहते हैं। दोस्तों इन सबसे अक्सर झारखंड के JSSC एग्ज़ाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं, इसलिए ये बहुत ही महत्वपूर्ण है, इसीलिए हम पूरी जानकारी थोड़ी डिटेल में कर रहे हैं। तथा संथालों का प्रमुख जो त्यौहार होता है वो एरोक होता है, जो बीज बोने वाला त्यौहार है। संथाल जनजाति के लोग बुना बुनाई जो होता है ना, उस कार्य में अत्यंत ही कुशल माने जाते हैं। और जो इनका पेय पदार्थ है वो हड़िया है, जो कि चावल और खुदी चावल और रानू मिलाकर बनाया जाता है। और संथालों को संथालों का प्रधान जो देवता है वो सिंहबोंगा के नाम से जाना जाता है, जिसे ठाकुर जी भी बोला जाता है। और दोस्तों दोस्तों सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है बयासीवां बानवेवां संविधान संशोधन 2004 में संथाली भाषा को आठवीं अनुसूची में जोड़ा गया है। तो ये रहा दोस्तों दोस्तों झारखंड के संथाल जनजातियों के बारे में पूरी जानकारी। आपको अगर संथाल जनजाति के बारे में कहीं से भी क्वेश्चन पूछे तो मैंने जितने डिटेल बताए हैं उससे आप लगभग सभी सवालों के जवाब दे सकते हैं। तो चलिए दोस्तों देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर दूसरा। झारखंड की कौन सी जनजाति है जिनका शिकार करना इनका पेशा न पेशा न रहकर शौक बन गया है? Option A Birhor, option B Asur, option C Oraon या ऑप्शन डी खरवार। तो दोस्तों जो इसका आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी।
तो दोस्तों थोड़ी सी उरांव जनजाति के बारे में भी जान लेते हैं, क्योंकि इन इस, इस जनजाति से भी अक्सर क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो यह झारखंड की दूसरी तथा भारत की चौथी सर्वाधिक जनसंख्या वाली जनजाति है। जनजातियों की कुल जनसंख्या में इसका जो प्रतिशत है वो अठारह, अठारह पॉइंट फोर प्रतिशत है। और ऐतिहासिक साक्ष्यों के अनुसार इनका जो मूल निवास स्थान माना जाता है वो दक्कन माना जाता है। और उरांव स्वयं को कुड़ुक कहते हैं, जिसका अर्थ होता है मनुष्य। इस जनजाति का संबंध द्रविड़ समूह से है और इनमें टैटू बनवाने की प्रथा जो प्रचलित है वो बहुत पुरानी प्रथा प्रचलित है, जो इसमें हाथ, पैर, गला में ये लोग हमेशा पहले के लोग बनाया करते थे। प्रायः अभी ये अभी ये पूरी तरह से बदल चुका है, अब लोग ये टैटू बनवाना पसंद नहीं करते हैं। और उरांव जनजाति में चौदह गोत्र पाए जाते हैं, जिसे किली के नाम से जाना जाता है। और सभी जनजातियों के तरह इस जनजाति में भी सहगोत्री विवाह निषेध है। और इनके जो युवा गृह को धुमकुड़िया बोला जाता है और ग्राम प्रधान को महतो, पंचायत को पंचोरा और नाच का मैदान जो होता है वो इनके लिए बहुत ही विशेष स्थान रखता है दोस्तों, जिसको अखाड़ा के नाम से जाना जाता है। जितने भी नाच गान होते हैं वे सामूहिक रूप से इसी अखाड़े पे करते हैं। और उरांव जनजाति का प्रमुख जो नृत्य है वो जादूर है। और पुरुषों द्वारा पहने जाने वाले वस्त्र को ये लोग क्रिया बोलते हैं, जो कि अपने प्रमुख त्योहारों में इस वस्त्र का धारण करते हैं। और महिलाओं द्वारा पहने जाने वाले वस्त्र को ये खनरिया कहते हैं। और जो इनका भी पेय पदार्थ है वो अन्य जनजातियों की तरह भी हड़िया ही है। और उरांव जनजाति का प्रमुख देवता धर्मेश कहलाता है, जो सूर्य के समान माना जाता है। और उरांव गांव का प्रधान पाहन कहलाता है, जो कि सभी धार्मिक अनुष्ठान इसी के द्वारा किए करवाए जाते हैं उरांव जनजाति में। और इनके पूजा स्थल को सरना कहते हैं और इनके पूर्वज के आत्मा निवास स्थान को शासन कहते हैं। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, क्वेश्चन नंबर तीसरा। ये भी झारखंड की प्रमुख जनजाति है, इससे भी अक्सर क्वेश्चन पूछे जाते हैं, इस, इसलिए इसके बारे में भी हम डिटेल से जानकारी जानेंगे दोस्तों। तो क्वेश्चन है, मुंडा जनजाति का सर्वाधिक संकेंद्रण किस जिले में है? Option A Khunti, option A Ranchi, option B Khunti, option C Gumla या ऑप्शन डी सिमडेगा। तो दोस्तों जो इसका आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। इनका जो मुंडा जनजाति का जो संकेंद्रण है वो मुख्य रूप से रांची जिले में है। तो चलिए इसके बारे में थोड़ी जानकारी प्राप्त कर लेते हैं।
मुंडा झारखंड की तीसरी सर्वाधिक जनसंख्या वाली जनजाति है और जनजातियों की कुल जनसंख्या में इसका, इनका जो प्रतिशत है वो चौदह पॉइंट फिफ्टी सिक्स प्रतिशत लगभग है। और मुंडा शब्द का सामान्य अर्थ होता है विशिष्ट व्यक्ति और इनका मूल निवास स्थान तिब्बत को माना जाता है दोस्तों। और इनका संबंध प्रोटो ऑस्ट्रेलाइड प्रजाति समूह से है और इस जनजाति का अस्तित्व केवल झारखंड में पाया जाता है, यानी और किसी भी राज्य में ये नहीं पाए जाते हैं। और इस जनजाति का जो मुंडा जनजाति में सहगोत्री विवाह वर्जित है और मुंडा स्वयं को होड़ोको तथा अपनी भाषा को होड़ो जागर कहते हैं। और इनके जो युवा गृह होते हैं, युवा गृह होता है उसको गीति ओड़ा और विवाह स्थल को अरंडी तथा वधु मूल्य को गोनोंग टका तथा तलाक को तलाक को सकमाचारी बोलते हैं। ये सभी चीज़ें झारखंड के JSSC एग्ज़ाम में किसी न किसी एग्ज़ाम में ज़रूर पूछे जाते हैं दोस्तों, इसलिए इन सभी चीज़ों को याद रखिएगा। और ये लोग भी गोत्र को किली कहते हैं, जैसे उरांव लोग भी कहते हैं। और मुंडा जनजाति में लगभग 340 गोत्र पाए जाते हैं। इनका मुख्य पर्व सरहुल है और मुंडा जनजातियों द्वारा धारण किए जाने वाले वस्त्र को बटोई जो कि पुरुष धारण करते हैं और महिलाओं के वस्त्र को परिया कहा जाता है, जो कि विशेष धार्मिक अनुष्ठान या पर्व त्योहारों में ये लोग पहनते हैं। और सभी झारखंड की सभी जनजातियों की तरह भी इन मुंडा जनजातियों का भी पेय पदार्थ हड़िया है और इसे इसमें और ये, ये लोग अपने सभी धार्मिक अनुष्ठान में प्रयोग करते हैं। जो हड़िया है उसका सभी धार्मिक अनुष्ठानों में प्रयोग करते हैं। इनका मुख्य देवता सिंहबोंगा है तथा पूजा स्थल को सरना कहते हैं तथा गांव का सर्वाधिक प्रधान मतलब धार्मिक जो प्रधान होता है वो वो पहान ही कहलाता है। देखते हैं next question, question number four. Jharkhand की चौथी सर्वाधिक जनसंख्या वाली जनजाति का सर्वाधिक संकेंद्रण किस प्रमंडल में है, आपको वो बताना है। ऑप्शन ए उत्तरी छोटा नागपुर, ऑप्शन बी दक्षिणी छोटा नागपुर, ऑप्शन सी पलामू प्रमंडल या ऑप्शन डी कोल्हान। तो दोस्तों सबसे पहले जान लीजिए कि झारखंड की जो सर्वाधिक चौथी जनसंख्या वाला जनजाति है वो मुख्य रूप से हो है, हो जनजाति है और जो इनका संकेंद्रण है वो मुख्य रूप से झारखंड के कोल्हान प्रखंड में है, इसलिए इसका आंसर डी हो जाएगा। तो चलिए इस जनजाति के बारे में भी थोड़ी सी जानकारी प्राप्त कर लेते हैं। हो जनजाति का संबंध प्रोटो ऑस्ट्रेलाइट समूह से है। इस जनजाति में 80 गोत्र पाए जाते हैं और सह और इन इन इस जनजाति में सहगोत्रीय विवाह निषेध है, जैसा कि सभी जनजातियों में होता है। हालांकि ममेरे भाई तथा बहनों से शादी को प्राथमिकता दी जाती है। इस जनजाति में वर द्वारा कन्या का हरण करने आ, करने वाले विवाह को अंडी कहते हैं, जो कि कई एग्जामों में पूछ पूछा जा चुका है, या इसे ओपोर ओपोर ओपोर्तुपी विवाह भी कहा जाता है। और इनके युवा गृह को गीति और गीति आरा, ग्राम प्रधान को मुंडा और मुंडा का सहायक को डाकुआ डाकुआ कहा जाता है। सामान्य सामान्य सामान्यतः हो जनजाति के लोगों की मूछ एवं दाढ़ी नहीं होती है, ये इनकी एक विशेष प्रमुखता है दोस्तों। और इनकी जो प्रमुख देवता सिंगबोंगा है। और हो जनजाति के लोग भूत प्रेत, जादू टोना आदि में काफ़ी ज़्यादा विश्वास रखते हैं। तो देखते हैं next question, question number five. Jharkhand में पांचवीं सर्वाधिक जनसंख्या वाली जनजाति कौन सी है? Option A Kharwar, option B Kharia, option C Lohra या ऑप्शन डी माल पहाड़िया। तो दोस्तों जो इसका आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। झारखंड में सर्वाधिक पांचवी जनसंख्या वाली जनजाति है वो खरवार है। और इनका जो संकेंद्रण है वो पला, पलामू प्रमंडल में मुख्य रूप से है। और खरवार जनजाति का संबंध द्रविड़ प्रजाति समूह से है। खरवार की चार प्रमुख उपजातियां हैं, जैसे भोगता, मांझी, राउत और महतो। इनकी जो भाषा ऑस्ट्रिक भाषा परिवार से संबंध रखती है। और यह जनजाति वीर एवं लड़ाका जनजाति के रूप में जानी जाती है। और ये सत्य के लिए अपने प्राण तक निछावर करने के लिए भी मशहूर थी प्राचीन काल में। तथा खरवार में जो धुम धुमकुड़िया होता है, युवा धुमकुड़िया जो युवागिरी कहलाता, युवागिरी जैसी कोई संस्था नहीं पाई जाती है। और खरवार जनजाति में बाल विवाह को श्रेष्ठ माना जाता है और इनका प्रमुख देवता सिंगबोंगा है। दोस्तों आपको एक चीज़ बताना चाहता हूँ कि जो प्रजातीय समूह होता है वो अलग होता है और जो इनकी भाषा होती है वो अलग होती है, इसलिए इसमें कभी कंफ्यूज मत कीजिएगा। ऐसे झारखंड की सभी जनजातियाँ प्रोटो ऑस्ट्रेलाइट समूह से संबंध रखती हैं, लेकिन इनकी भाषा जब बोली जाएगी तो थोड़ी भाषा थोड़ी जो भाषा जिस अथी से संबंध रखती है वो थोड़ा सा अलग हो जाएगा, इस बात का ध्यान रखिएगा। देखते हैं next question, question number six.
खड़िया जनजाति का नाम किस कार्य को करने के कारण खड़िया पड़ा? तो दोस्तों इसका पहला ऑप्शन है पालकी ढोने के कारण, ऑप्शन बी राजा के दरबार में खड़ा होने के कारण, या ऑप्शन डी ऑप्शन सी अपने बिगड़ेले स्वभाव के कारण, या ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों जो इसका आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। दोस्तों ये पुराने ज़माने में राजा महाराजाओं के पालकी ढोया करते थे, जिस कारण इस जनजाति मतलब उस समय पालकी को खड़खड़िया बोला जाता था। इसी कारण इस जनजाति का जो जो नाम पड़ा वो खड़खड़िया पड़ा, क्योंकि इनका मुख्य पेशा उस समय पालकी ढोना ही रहा था। तो चलिए दोस्तों खड़िया जनजाति के बारे में भी थोड़ी सी जानकारी प्राप्त कर लेते हैं। यह जनजाति प्रोटो ऑस्ट्रेलाइट समूह से संबंधित है। यह झारखंड के अलावा उड़ीसा, मध्य प्रदेश, असम एवं बंगाल में भी पाई जाती है। और दोस्तों इस जनजाति में तीन वर्णों में विभाजित है यह जाति। माल माल मतलब पहाड़िया खड़िया, ढेलकी खड़िया या दूध खड़िया। इनमें युवा गृह को जो बोला जाता है वो गेतुआ कहा जाता है। और इनकी जो जो बोली बोली जाती है वो खड़िया बोली बोलते हैं, जो आस्ट्रिक समूह से है। आस्ट्रिक भाषा की ही एक भाषा है। और इनका जो प्रमुख पर्व है वो कदलेटा है। तो देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, क्वेश्चन नंबर सेवन। झारखंड की कौन सी जनजाति अपने आप को हिंदुओं का संस्करण मानते हैं? Option A Lohra, option B Mahali, या ऑप्शन सी भूमिज, या ऑप्शन डी असुर। तो दोस्तों इसका जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। झारखंड की जो भूमि जनजाति है वो अपने आप को हिंदुओं का संस्करण मानती है और जो इनका रहन सहन है वो काफ़ी हद तक हिंदुओं से मिलता जुलता है। तो चलिए इनके बारे में भी थोड़ी सी जानकारी प्राप्त कर लेते हैं। इन्हें कोलेरियन समूह का माना जाता है और प्रजातीय दृष्टि से ये प्रोटो ऑस्ट्रेलाइड समूह वर्ग से संबंध रखते हैं। इन्हें धनबाद का सरदार के नाम से भी जाना जाता है क्योंकि इनकी जनसंख्या यहाँ बहुत ही अधिक है तथा घन घने वनों में रहने रहने के कारण अंग्रेज़ों द्वारा इन्हें चुआड़ उपनाम से भी जाना जाता था। देखते हैं next question, question number eight. Jharkhand के किस जनजाति का ऋग्वेद, उपनिषद आदि ग्रंथों में जिक्र मिलता है, जो कि झारखंड की एक बहुत ही प्राचीन काल से यहाँ निवास करने वाली जनजाति है दोस्तों। तो आप आपको उसी का नाम बताना है। Option A Asur, option B Bhumij, option C Santhal या ऑप्शन डी उरांव। तो दोस्तों जो इसका आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए असुर।
असुर प्रजातीय दृष्टिकोण से असुर मतलब असुर जो जनजाति है वो प्रजातीय दृष्टि से प्रोटो ऑस्ट्रेलाइड श्रेणी से मतलब संबंध रखती है और जो इनकी भाषा है वो असुरी है। और ये मुख्य रूप से गुमला, लोहरदगा, लातेहार तथा पलामू ज़िले में मिलते हैं। यह लघु आदिम जनजाति में से एक है दोस्तों। और इनका जो मुख्य पेशा है वो लोहा गलाना है, जिसका ये प्राचीन काल से ही आ, करते आ रहे हैं। इस कारण इनका पारंपरिक पेशा ही लोहा गलाना रह गया है। और ये ये मतलब अभी विलुप्त प्राय होने के कगार में है झारखंड की यह जनजाति। और इनका जो मुख्य पेशा है वो मुख्य रूप से अभी भी लोहा गलाकर आ, आ, इन लोहा से लोहा गलाकर कुछ सामान बनाकर ही अपनी जीविका का मुख्य साधन अभी तक इनका यही रह गया है, जिसलिए इनका जो प्रजाति प्रजाति है मतलब जो जनजाति है वो विलुप्त विलुप्त प्राय के कगार पर पहुंच चुकी है। देखते हैं next question, question number nine. Banjara जनजाति का झारखंड के किस किन जिलों में मुख्य रूप से संकेंद्रण है? Option A Dumka, option B Rajmahal, option C Giridih या ऑप्शन डी दुमका और राजमहल। तो दोस्तों इसका जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा option number C D, Dumka और राज राजमहल में बंजारा जनजाति का मुख्य रूप से संकेंद्रण है। तो इनके बारे में भी थोड़ी सी जानकारी प्राप्त कर लेते हैं। यह एक घुमक्कड़ जनजाति है। ये अपनी भाषा को लंबाड़ी कहते हैं और इस जनजाति में गोत्र नहीं पाया जाता है। ये वधु मूल्य को हर्जी का मतलब कहते हैं और इनका अत्यंत प्रचलित लोक नृत्य दंड खेलना है। और <clears throat> यह यह भी जाति अब लगभग लगभग विलुप्त होने के कगार पर भी पहुंच चुकी है दोस्तों, क्योंकि ये झारखंड की मुख्य धारा में अभी तक भी जुड़ नहीं पाई है। देखते हैं next question, question number ten, जो कि आज का लास्ट क्वेश्चन होगा। झारखंड की कौन सी जनजाति नृत्य संगीत के बहुत ही ज़्यादा शौकीन होते हैं? वैसे वैसे दोस्तों आपको बता दें कि झारखंड की प्रायः सभी जनजातियाँ जो संग नृत्य संगीत में है बहुत ही रुचि रखते हैं, लेकिन झारखंड की एक जनजाति ऐसी भी है जो बहुत ही ज़्यादा नृत्य संगीत की शौकीन है। आपको उसी जनजाति का नाम बताना है। ऑप्शन ए उरांव जनजाति, ऑप्शन बी मुंडा जनजाति, ऑप्शन सी संथाल जनजाति या ऑप्शन डी बथुड़ी जनजाति। तो दोस्तों इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा option number D, D Bathudi जनजाति है। यह झारखंड की सबसे ज़्यादा नृत्य और संगीत की शौकीन है। और यह भी झारखंड की एक लघु जनजाति है। यह जनजाति भुई अथवा भुइयां के पूर्वज माने जाते हैं और प्रजातीय दृष्टि से प्रोटो ऑस्ट्रेलाइट समूह से हैं और इसका, इनका जो एक प्रमुख जो पहचान है वो है इनका कद छोटा होता है, त्वचा का रंग काला सांवला होता है तथा बाल इनके बिल्कुल सीधे होते हैं। ये ज, ज, जनजातियों का अधिक जो संकेंद्रण है वो सिंहभूम, धालभूम और स्वर्णरेखा घाटी में पाई जाती है और पेशे से ये मुख्य रूप से कृषक होते हैं। तो दोस्तों, हम, हमने कोशिश की कि झारखंड की जो जनजा जनजातियां हैं उसके बारे में डिटेल जानकारी दें और आपको जैसे पहले भी बता चुके हैं कि हम इसको तीन पार्ट में करके प्रस्तुत करेंगे, क्योंकि बत्तीस जनजातियों को एक ही पार्ट में, एक ही वीडियो सेट में प्रस्तुत करना आ, मुश्किल है, इसलिए तीन पार्ट आएंगे। आज एक पार्ट समाप्त हो गया, कल कल दूसरा पार्ट दूसरा सेट आएगा, उसके बाद और एक सेट आएगा। तो तीन सेट में हम झारखंड की तीनों जनजातियों के बारे में आपको पूरी डिटेल दे देंगे, जो कि आपके आने वाले एग्ज़ाम के लिए महत्वपूर्ण साबित हो सकते हैं। तो दोस्तों, आज का वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और वीडियो का कंटेंट, मेरा प्रेजेंटेशन अच्छा लगता है तो लाइक और शेयर करना ना भूलें। तो आज का वीडियो देखने के लिए आप सभी दोस्तों को बहुत बहुत धन्यवाद।